आज का किचन टिप्स बहुत ही यूजफुल है, जो आपके किचन और घर के काम को आसान करेगा। तो इस वीडियो में मैंने ये भी बताया है कि पुराने matke को एकदम नए जैसा कैसे बना सकते हैं कि एकदम ठंडा ठंडा पानी भी मिले। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। चलिए शुरू करते हैं। mixer jar का यूज़ तो हम घर में दो से तीन बार करते ही हैं। कभी मसाले पीसते हैं, कभी चटनी पीसते हैं और इसका यूज़ करते करते इसका जो ब्लेड है वो धीरे धीरे मोटा हो जाता है, जिसकी वजह से ये किसी भी चीज़ को जल्दी नहीं पीस पाता है। हमें मिक्सी को बहुत ज़्यादा टाइम तक चलाना पड़ता है, उससे हमारा बिजली का बिल भी ज़्यादा आता है। तो आप इसके ब्लेड को घर में ही एकदम नए जैसे शार्प कर सकती हैं। साथ ही साथ इसके जो लीड का ये रबर रहता है, ये भी धीरे धीरे ढीला हो जाता है और जब हम कोई लिक्विड चीज़ पीसते हैं इसमें तो इसका जो लीड है वो ऊपर की तरफ आ जाता है, कभी-कभी तो खुल भी जाता है। तो इसके रबर को भी हम टाइट करेंगे एकदम सिंपल तरीके से। तो चलिए पहले इसके ब्लेड को शार्प कर लेते हैं। तो उसके लिए हमें लेना है बर्फ़ यानी आइस क्यूब। इस टाइम में सबके फ्रीजर में आइस क्यूब होगा, गर्मी का मौसम जो है। तो अब हम आइस क्यूब को जार में डाल देंगे। हमें इतना आइस क्यूब डालना है कि जो जार का ब्लेड है वो अच्छे से ढक जाए। तो यहाँ पर हमने इसमें डाल दिया है। अब इसका लिड लगाकर हम इसे पीस लेंगे जब तक कि ये बर्फ़ के टुकड़े एकदम बारीक नहीं हो जाते। तो मीडियम स्पीड पर हमें इसे पीस लेना है। तो अब इसे मैं पीस लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको पीस लिया है और आप देख सकती हैं जो बर्फ़ है वो एकदम बारीक हो गया है। एक एक टुकड़ा इस तरीके से बच भी सकता है। ये इतना हार्ड रहता है कि जब हम बर्फ़ के टुकड़े को पीसते हैं तो उस टाइम पर ही जो जार का ब्लेड है वो बहुत अच्छे से शार्प हो जाता है। तो आप इसे पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर करें, इससे आपके जार का ब्लेड कभी भी मोटा नहीं होगा। और जो बर्फ़ है इसे फेंके नहीं, इससे आप गोला बना लें अगर आप घर में बनाती हैं तो बच्चे भी खुश हो जाएंगे। अब इसके रबड़ को हम टाइट करेंगे। तो उसके लिए आपको रबड़ को लेना है और फ्रीजर में रख देना है। दस से पंद्रह मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे और पंद्रह मिनट के बाद हम रबड़ को फ्रीजर में से निकालेंगे और वापस से यूज़ करेंगे। तो इसे भी आपको वीक में एक बार ज़रूर करना है। ऐसा करने से जो इसका रबड़ है वो पहले से टाइट हो जाएगा और कभी भी ये ख़राब नहीं होगा। तो इस तरीके से आप अपने mixer jar के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती हैं बिना एक रुपया खर्च किए। उल्टा इससे आपका पैसा भी बचेगा, मतलब लाइट बिल कम आएगा तो पैसा तो बचेगा ही ना। तो यहाँ पर होती है पैसे की बचत।
आजकल तो चॉपर सबके घर में रहता है और चॉपर का यूज हम बहुत ज़्यादा करते हैं सब्जियों को काटने के लिए। सब्जियां जल्दी भी कटती हैं, बारीक भी कटती हैं, तो इससे हमारा टाइम भी बच जाता है, मेहनत भी बचता है। मगर चॉपर को सेफ रखना भी बहुत ज़रूरी है। जब हम सब्जी को काटते हैं तो इस तरीके से सब्जियां इसके लीड पर आकर चिपक जाती हैं, जिसकी वजह से हमें इसे बार-बार धुलना पड़ता है। और आपको जहाँ तक याद होगा कि इसका जो डोरी है वो इस लीड के अंदर ही रहता है और जब इसे हम वॉश करते हैं तो पानी इसके अंदर तक जाता है, जिसकी वजह से ये डोरी भीग जाता है। और इस डोरी को अगर अच्छे से सूखा नहीं जाए तो ये डोरी जल्दी से ख़राब होने लगता है, पानी से ज़्यादा टाइम गीला होने की वजह से। तो बार-बार लीड को धोना नहीं पड़े, उसके लिए आप ये सिंपल सा तरीका यूज़ कर सकती हैं। तो उसके लिए हमें लेना है एक polythene. इस तरीके का polythene तो सबके घर में आता है सब्जी और फ्रूट के साथ। तो हमें polythene में से थोड़ा सा टुकड़ा कट करना है। तो इस तरीके से इसके एक लेयर को मैं काट लेती हूँ। तो ये मैंने इसको कट कर लिया, ये देखिए। अब इसे हमें सर्कल शेप देना है, तो उसके लिए हम इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड करेंगे। उसके बाद इसके किनारे को ऐसे कर्व करते हुए कट कर लेंगे। तो जब इसे हम खोलेंगे ना तो ये देखिए रोटी के जैसा गोल बन के निकलेगा। अब इसके सेंटर में हमें एक होल करना है, तो छेद करने के लिए हम इस तरीके से फोल्ड करके कॉर्नर पर कट करेंगे। तो ये छोटा सा छेद हो गया है, ये देखिए। बस अब हमें क्या करना है कि जो चॉपर का लीड है उसके ऊपर हमें इसे लगा देना है। ऊपर की साइड नहीं, मतलब अंदर की साइड लगाना है और इस तरीके से। और इस polythene को हमें चॉपर के लिड से थोड़ा सा बड़ा ही रखना है। अब हम आपको इस प्याज को कट करके दिखाते हैं। तो इस तरीके से हम चॉपर के ऊपर इसके लिड को लगा देंगे। polythene बड़ा रखने से फ़ायदा ये है कि ये अच्छे से बंद भी हो जाता है और ये अंदर नहीं जाता है। तो इस तरीके से अब इसे हम चॉप कर लेंगे। जैसे नॉर्मली हम इसका यूज़ करते हैं बस वैसे ही चलाना है। उसके बाद आप देख सकती हैं कि जो सब्जी इसके लिड के ऊपर चिपकती थी वो सब्जी polythene के ऊपर आ गया है। तो बस इस तरीके से आप सब्जी को निकाल लीजिए और polythene को धोकर वापस से यूज़ कर सकती हैं। और लीड का तो आप देख ही सकती हैं कि कितना क्लीन है, बिल्कुल भी इसे धोने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से अगर आप इसे यूज करेंगी तो बार-बार इसे धोना नहीं पड़ेगा और चॉपर जल्दी ख़राब नहीं होगा। मटका जब पुराना हो जाता है तो प्रॉब्लम यही होता है कि इसमें ठंडा पानी नहीं होता है। पानी कितना भी देर तक रखें मगर ठंडा ही नहीं रहता है। तो आज मैं आपको एक ऐसा टिप बताऊंगी जिसको करने में आपको कुछ मेहनत भी नहीं करना है और matke का पानी एकदम fridge के जैसे ठंडा रहेगा, चाहे कितना भी पुराना मटका हो। अगर आपके matke पर सफ़ेद सफ़ेद दाग हो गए हैं या फिर इस तरीके के हरे हरे दाग हो गए हैं और उसको धोने के बावजूद भी नहीं निकल रहा है तो उसे भी हम ख़त्म करेंगे।
तो उसके लिए आप देख सकती हैं ये जो मेरा मटका है ये चार साल पुराना मटका है, मगर इसमें पानी एकदम ठंडा रहता है। तो उसके लिए मैं एक टी शर्ट का यूज़ करती हूँ। तो इस तरीके से आप कोई भी पुराना टी शर्ट ले लें और टी शर्ट को इस तरीके से मटके के ऊपर लगा दें। बस ऐसे इसे पहना देना है। तो मैं इस पर इसे लगा देती हूँ। फ्रेंड, बस एक टी शर्ट से मटके का पानी एकदम fridge जैसा ठंडा रहेगा। तो यहाँ पर मैं टी शर्ट का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो कोई दूसरा कपड़ा भी लगा सकती हैं। बस ध्यान रखना है आपको कि कपड़ा जो रहे वो कॉटन का, दूसरा क्वालिटी का कपड़ा मत लगाइएगा। तो ये हमने इसको लगा दिया है और जो टी शर्ट का आस्तीन है उसे हमें अंदर की साइड कर देना है। आप चाहे तो कट करके निकाल कर वहाँ पर सिलाई भी लगा सकती हैं। तो इस तरीके से हमें टी शर्ट को मटके को पहना देना है। अब इसे ऐसे ही नहीं छोड़ना है। इससे तो बस मटके का जो कलर था वो ढक गया है, यानी जो दाग धब्बे थे वो ढक गया। मगर इसे ठंडा रखने के लिए हमें इस तरीके से इसके ऊपर पानी डालना है ताकि जो कपड़ा है वो अच्छे से भीग जाए। और इसे आपको दिन में तीन से चार बार करना है। जब भी आप पानी पिएं और आपको लगे कि ये कपड़ा गीला नहीं है, सूख गया है, तो आप ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल दें। पानी डालने की वजह से जो कपड़ा है वो गीला रहेगा और गीला होने की वजह से मटका एकदम अच्छे से ठंडा रहेगा, जिससे इसके अंदर का जो पानी है वो बहुत ही अच्छे से ठंडा रहेगा। तो इस तरीके से आप अपने पुराने मटके में एकदम fridge के जैसा ठंडा पानी कर सकती हैं। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।